गुड मॉर्निंग बच्चों, आप सबका स्वागत है। बच्चों, आज हम लोग कक्षा पाँच के हमारा परिवेश के पाठ तीन गौरव पुरस्कार को पढ़ेंगे। बच्चों, इस पाठ में खेल कूद में या अन्य गतिविधियों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए गौरव पुरस्कार प्रदान किया गया। मधु को गौरव पुरस्कार मिला, परंतु शादमा के नाम की घोषणा तक नहीं हुई, जिससे वह बहुत दुखी हो गई। बच्चों, किसी भी खेल में कोई एक ही व्यक्ति जीत सकता है, इसलिए हमें दुखी नहीं होना चाहिए, बल्कि अपने प्रदर्शन के लिए अच्छा प्रयास करना चाहिए, जिससे अगली बार प्रदर्शन अच्छा हो सके। बच्चों, अब हम लोग वर्कशीट के माध्यम से इसको समझेंगे। वर्कशीट संख्या पाँच, पाठ तीन, गौरव पुरस्कार। बच्चों, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है। बच्चों, पढ़ाई के साथ साथ हमें खेलना भी चाहिए। यह मनुष्य के सर्वांगीण विकास में सहायता करता है। बच्चों, खेल दो प्रकार के होते हैं, इंडोर गेम और आउटडोर गेम। और खेल से हमें टीम भावना का विकास होता है तथा मानसिक एवं शारीरिक विकास भी होता है। बुला चौधरी, सानिया मिर्जा विभिन्न प्रकार के खेल और उनसे संबंधित खिलाड़ियों के बारे में भी जानेंगे। बच्चों, अब हम लोग स्लाइड के माध्यम से समझते हैं। लर्निंग आउटकम। बच्चे कई खेलों को खेलते हैं और कई खेलों के नियमों को भी जानते हैं। बच्चों, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है, इसलिए हमें खेलते रहना चाहिए। पढ़ाई के साथ साथ हमें खेलना भी चाहिए, क्योंकि खेल कूद से शारीरिक विकास के साथ साथ मानसिक विकास भी होता है। तो बच्चों, अब हम लोग खेलों के प्रकार के बारे में जानेंगे। खेल दो प्रकार के होते हैं, इंडोर गेम और आउटडोर गेम। इंडोर गेम घर के अंदर खेले जाते हैं, जिससे इच्छाकृत मस्तिष्क का विकास अधिक होता है, जैसे कैरम बोर्ड, शतरंज, टेबल टेनिस। बच्चों, अब हम लोग आउटडोर गेम के बारे में जानेंगे। यह घर के बाहर मैदान में खेले जाते हैं। इससे मस्तिष्क के साथ साथ शारीरिक विकास भी अधिक होता है, क्योंकि यह खुले वातावरण में खेला जाता है। इससे हमारा शरीर मजबूत होता है। बच्चों, जैसे क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी। बच्चों, अब हम लोग खेल से होने वाले लाभ के बारे में जानेंगे। बच्चों, शरीर के साथ।